हेलो बच्चों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल पर। आज हम करेंगे जैसा सवाल वैसा जवाब। इस पाठ के पेज नंबर चार के प्रश्नोत्तर और बाकी पाठ हम कर चुके हैं इनसे पहले वाले वीडियो में। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, तो आप वहाँ से उन्हें देख सकते हैं। आज हम करेंगे पेज नंबर पाँच के प्रश्नोत्तर। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। इसमें एक प्रश्न था, एक दिन अकबर ने बीरबल से पूछा, बीरबल दुनिया में सबसे अधिक शक्तिशाली कौन है? बीरबल ने क्या कहा होगा? कहानी आगे बढ़ाओ। तो इसके बारे में मैंने आपको कहा था एक कहानी विश्वास वाली, जिसमें बीरबल जाते हैं जंगल में और शेर आ जाते हैं। इसकी हम एक दूसरी कहानी बना सकते हैं। तो एक बार क्या हुआ, अकबर ने बीरबल से पूछा कि दुनिया में सबसे अधिक शक्तिशाली कौन है? तो बीरबल ने कहा कि महाराज, गोद में खेलने वाला एक छोटा बच्चा दुनिया में सबसे अधिक शक्तिशाली है। अकबर ने कहा, बताओ कैसे सबसे अधिक शक्तिशाली है? तो बीरबल ने कहा, महाराज मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो बीरबल एक छोटे बच्चे को लेकर आए दरबार में और उस बच्चे को लाकर बीरबल ने अकबर की गोदी में रख दिया, उनके हाथों में दे दिया उस बच्चे को। छोटा बच्चा जानता कहाँ कि कौन राजा, कौन दरबारी, कौन मंत्री, कौन सैनिक। बच्चे ने खींची अकबर जी की मूछ। अकबर जी की मूछें खींचते ही अकबर जी चिल्लाए। छोट बीरबल ने कहा, महाराज आपने देखा, इस छोटे बच्चे के सिवा या आपके सिवा आपकी मूछों को कौन हाथ लगा सकता है? क्योंकि मूछें तो निशानी है ना हमारी शक्ति की। अगर हम कभी लड़ाई लड़ते हैं तो हम अपनी मूछों को हाथ लगाते हैं, अपनी मूछों को ताव देते हैं, तो मूछें हमारी ताकत की निशानी है। और इस छोटे बच्चे ने आपकी मूछों को खींच दिया, और ऐसा करने की कोई हम सोच भी नहीं सकते कि आपकी मूछों को खींच दें। तो इस छोटे बच्चे से अधिक शक्तिशाली कौन है? आप दुनिया के महान सम्राट हैं, महान राजा हैं, और आपकी मूछें इसने खींच दी। तो ये उत्तर सुनकर अकबर बीरबल पर खुश हुए और उनकी बुद्धिमानी की प्रशंसा करने लगे। अगला प्रश्न, तुम भी बीरबल का एक ऐसा ही किस्सा ढूंढो जिसमें वह अपने जवाबों से सबका मुंह बंद कर देता है। तो एक बार क्या हुआ, कहानी का नाम है मुर्गे का अंडा। अब मुर्गे कभी अंडे देते हैं, मुर्गी अंडे देती हैं, मुर्गे अंडे नहीं देते। तो एक बार क्या हुआ, ख्वाजा सरा की तरह ही एक बार बहुत सारे दरबारी दरबारी मतलब जो लोग दरबार में रहते हैं, दरबार मतलब इंग्लिश में बोलते हैं इसको कोर्ट, जो किंग्स कोर्ट होता है, किंग्स पैलेस होता है, उसके अंदर जो लोग रहते हैं महाराज के दरबार में और महाराज की मदद करते हैं उनके फैसले लेने में, लड़ाई के लिए या अपना राज्य चलाने के लिए, तो उनको बोलते हैं दरबारी। तो एक बार क्या हुआ, सभी दरबारियों ने योजना बनाई कि क्यों ना बीरबल को फंसाया जाए। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने टोकरी में एक अंडे लिए और एक एक अंडा उसमें से निकाल लिया और अपने पास छिपा लिया। और उन्होंने कहा कि बीरबल जब आएंगे तो आप सभी लोग पानी में कूद जाना और अपने अंडे को छुपा लो, अंडा दिखना नहीं चाहिए, लेकिन जब आप आओगे पानी से तो अंडा आपके हाथ में होना चाहिए, ताकि लगे आप जो अंडा है आपको किस में मिला है, तालाब के, तालाब मतलब पोंड, जब एक जगह पानी भर जाता है बारिश का किसी झील वाली जगह पर, तो वहाँ पे जो पानी भर जाता है उसको बोलते हैं तालाब। तो उन्होंने बोला कि तालाब में आपको जाना है, एक एक अंडा लेके आना है। उन्होंने ये बात अकबर को बता दी। अकबर ने बीरबल के आते ही कहा, बीरबल जी, हमें कल अपने रात सपने में दरबारियों की योग्यता परखने का एक तरीका मिला कि मुझे कल एक सपना आया, सपने में, सपने में मुझे लगा और मैंने सपना देखा कि क्यों ना मैं जो जितने भी लोग मेरे दरबार में हैं उनकी योग्यता मतलब एलिजिबिलिटी, कितने क्वालिफाई हैं, कितने होशियार हैं, वो वो उसको जांचूँ मैं। तो उसने क्या किया, तो क्या करूँगा मैं आज चेक करूँगा, सब लोगों को पानी में जाना है, जो जो लोग अंडे ले आए वो वफादार हैं, फेथफुल हैं, लेकिन जो नहीं निकाल पाए, जो अंडा नहीं ला पाए, वो भरोसे के लायक नहीं है। ओके, मैं सिर्फ उन पर ट्रस्ट करूँगा जो पानी में से अंडा लेके आए, उन पे नहीं करूँगा जो अंडा नहीं लेके आए। राजा अकबर को पता था कि बीरबल बहुत बुद्धिमान है, इसका कुछ ना कुछ उपाय ढूंढ लेंगे। तो बीरबल ने सब लोग पानी के अंदर जाते, एक एक अंडा ले आते, पानी के अंदर जाते, एक एक अंडा ले आते। अब पानी के अंदर जाएंगे तो अंडा कहाँ से मिलेगा? अंडा तो किसके पास होता है? मुर्गी के पास होता है, और मुर्गी पानी के अंदर रहती नहीं। तो बीरबल ने सोचा कुछ ना कुछ तो यहाँ प्लान चल रहा है, कुछ ना कुछ तो यहाँ चाल है। तो बीरबल ने भी क्या किया, पानी के अंदर डुबकी लगाई। पानी के अंदर डुबकी लगाकर बीरबल ने टोकरी ढूंढी। बीरबल को लगा कि ये लोग सब टोकरी में से अंडे निकाल के ला रहे हैं। तो भैया टोकरी तो अंदर थी नहीं। अब टोकरी नहीं थी तो बीरबल ने सोचा अब क्या किया जाए, वरना महाराज के सामने बेइज्जती हो जाएगी। तो बीरबल ने क्या किया, अपनी बुद्धि लगाई और अंदर से चिल्लाने लगे, कुकड़ू कू कुकड़ू कू। अब बीरबल थे आदमी आदमी और मुर्गा भी क्या होता है, मुर्गा भी मेल होता है। तो महाराज ने कहा, बीरबल ये तुम पानी को छपछपा रहे हो, पानी में हाथ मार रहे हो और कुकड़ू कुक्कू कुकड़ू को बोल रहे हो, मुर्गे की तरह क्यों बोल रहे हो? तो जैसे ही लोगों ने सुना तो बीरबल ने कहा, महाराज मैं ही वो मुर्गा हूँ जिसके अंडे लेकर आ रहे हैं। तो इतना ही बोल बोलते ही बादशाह के चेहरे पर हँसी आ गई और सारे दर, दरबारी शर्मिंदा हो गए। सब लोगों ने सब लोगों की चाल पे पानी फिर गया, मतलब पानी फिरना मतलब बेकार हो गई। अगला, बीरबल की तरह बहुत से अन्य व्यक्तियों की हाजिर जवाबी के किस्से प्रसिद्ध हैं, उनके नाम पता करो। तो कौन कौन सी कहानी आपने सुनी है जो लोग अच्छे आंसर देते थे? इसमें तेनाली राम, इसको तेनाली रामन भी बोल सकते हैं, तेनाली रामन। ये मुल्ला नसीरुद्दीन, इनकी कहानियाँ सभी की बहुत प्रसिद्ध हैं। गोपाल भांड, शेख चिल्ली और लाल बुजक्कड़। आपने लाल बुजक्कड़, शेख चिल्ली और तेनाली रामन की कहानियाँ सुनी होंगी, तो इनकी भी ट्राई कीजिए एक एक कहानियाँ सभी के बारे में पढ़ने के लिए। ये भी बीरबल की तरह बहुत चतुर थे और इन ये भी बहुत अच्छे उत्तर देते थे। नीचे दिए गए शब्दों की जगह और कौन सा शब्द इस्तेमाल हो सकता है, खाली जगह में लिखो। बुद्धिमान, बुद्धिमान की जगह क्या इस्तेमाल कर सकते हैं हम? समझदार। ये इनके अर्थ हैं, अर्थ या कह सकते हैं सिनोनियम, समानार्थी शब्द। ओके, तो बुद्धिमान, समझदार। मूर्ख, बेवकूफ। अभिमान, घमंड। विश्वास, यकीन। विश्वास मतलब इंग्लिश में क्या बोलते हैं विश्वास को? ट्रस्ट बोलते हैं। संसार, दुनिया। कोशिश, प्रयत्न। ओके, या ट्राई, कोशिश मतलब एफर्ट और ट्राई। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन आपका, मुहावरे। नीचे दिए गए मुहावरों का इस्तेमाल तुम कब कब कर सकते हो, आपस में चर्चा करो। अब इन वाक्यों में इस्तेमाल करो। नाक बहुत सिकोड़ना और कलाई खुलना, इसका मैं आपको बता चुका हूँ। नाक बहुत सिकोड़ना का मतलब क्या होता है?
बताइए इसका मतलब, सोचिए माइंड में। पहले सेंटेंस में प्रयोग करते हैं इसका। गोबर का नाम सुनते ही पूनम नाक बो सिकोड़ लेती है। ओके, गोबर क्या होता है? The waste excrete by cow और बफेलो। जो गाय और बफेलो जो पोटी करते हैं उसको क्या बोलते हैं? गोबर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? गोबर। और उस गोबर को हम फ्यूल की तरह भी, ईंधन की तरह भी इस्तेमाल करते हैं। गांव में उस, उसको जलाकर खाना बनाया जाता है, उसको लकड़ी की तरह इस्तेमाल किया जाता है। उसको पहले उसको इकट्ठा करते हैं, गोबर को सुखा देते हैं, फिर कुछ दिन बाद, एक दो दिन बाद उसको आप जला सकते हैं और उससे आप आग भी लगा सकते हैं। नेक्स्ट, कलई खुलना। परीक्षा का परिणाम आते ही सोनू की कलई खुल गई। ओके, परीक्षा का परिणाम आते ही सोनू की कलई खुल गई। आप, आपको इन दोनों मुहावरों का अर्थ मुझे कमेंट करना है। ओके, इसका अर्थ आप बताएंगे और फिर मैं बताऊंगा किसने सही बताया, किसने गलत बताया। तो इस पाठ से जुड़े बाकी हम प्रश्नोत्तर और व्याकरण बाद में करेंगे। तो बाय। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब, सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं।